गत्य दिन हेलिकोप्टर दुर्घटनामा परी जियान गुमाये का भारतिया सेना का जेनरल सिडियेस विपिन रावत साथ है उनकी धर्म पत्ने लगायत अन्य भारतिया सेना को जवान हरुले जियान गुमाये का थिये और देशवासियों के इस दुख्म के साथ जुड़ रहे हैं खुद प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी जो पौलम एयरपोर्ट पहुंचे हैं इस वक्त हमारे इन देश के वीरशपूतों को शद्धांजले अर्पित करने के लिए देश के लिए एक अपूर नियक्षती है ये जब हमारे देश के प्रथम Chief of Defense Staff उनकी इस तरह असाम्यक मृत्य हुई और प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त पुषपांजली के जर्ये इन वीर सपूतों को शधांजली अरपित करते हुए प्रधार मंत्री के साथ रक्षा मंत्री राजनात सिंग और ये शधांजली प्रधार मंत्री की ओर से नहीं बलकि पूरे देश की ओर से प्रधार मंत्री अपने इन वीर सपूतों को देश के इन बलिदानियों को अरपित कर रहे हैं इन शूरवीरों को विनम्र श्रधान्जली दे रहा है देश, प्रधारमंती नरेंद्र मोदी देशवासियों की ओर से इन राश्ट्रनायक बलिदानियों को विनम्र श्रधान्जली दे रहे हैं चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ श्रिप बिपन रावत और उनकी पतनी सहित सेन अधिकारियों का निधन अत्यान्त दुखत और राश्ट्र के लिए अपूर्णियक शती है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनरल बिपन रावत को पुषपांजली अरपित करते हुए शधांजली अरपित करते हुए और अब उनकी पतनी मधुलिका रावची को भी पुषप अरपित करते हुए शधांजली देते हुए और अब ब्रिगेजर एलस लिदर को भी शधाँजली देते हुए प्रधान मंत्री इस दुरघटा में CDS के साथ अन्य बारा लोग हैं जो शहीद हुए हैं इनमें जनरल विपिन रावत उनके पतनी के अलावा ब्रिगेजर एलस लिदर लेट्नें कर्नल हरचिंदर सींग विंग क्मांडर पी-एस जोहान स्कॉड़न लेडर केश Сींग नायक गुर्सेवक सिंग नायक जीतेंद्र कुमार लांस नायक की विवेक कुमार लांस नायक साइतेजा जुनियर वारंट ओफिसर दास, जुनियर वारंट ओफिसर एप्रदीप और हवलदार सत्पाल इन सभी को विधान मंत्री नरेंद्र मोदी पूरे देश की ओर से विनम्र शर्धान्चली दे रहे हैं ये शूरवीर हैं, ये वीर सपूत हैं जिनोंने देश भक्ति का जजबा अपने जीवन में प्रकट किया जिनोंने इस जजबे को जिया और इसी जजबे के लिए कुर्बान हो गए देश के लिए अपनी जान बलिदान कर दी और आज तिरंगे में लिप्टा इनका पार्थिव शरीर देशवासियों के आँखों में अशुत उला रहा है लेकिन साथ ही ये संदेश आत्मसाथ करने का भी आहवान कर रहा है कि देश भक्ती के लिए जियो देश के लिए जियो देश भक्ती के जजबे के साथ जियो और इसी संदेश को आज हम सब के लिए जरूरी है आत्मसाथ करना तभी देश के प्रधान सेवक, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, देशवासियों के ओर से इन सभी को नमन कर रहे हैं, शधांजली अर्पित कर रहे हैं देश के लिए एक भावुक्षन है जब एक साथ अपने इतने वीरसपूतों को देश ने खोया ऐसे में इनके परिवारचन, इनके परिजनों के साथ उनका दुख साचा करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ये ऐसे क्षण हैं, ये ऐसे पल हैं जब दिल में बहुत एहसास उमरते हैं, बहुत से विचार उभरते हैं लेकिन मौन शब्द बड़े संदेश देते हैं, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त इनी परिजनों के प्रती देशवासियों की कृतग्यता प्रदर्शित करते हुए देश के लिए इन वीर सबुतों का बलिदान, इन परिवार जन का भी बलिदान बहुत बड़ा है इन्होंने अपने परिवार के जन को खोया, लेकिन इन सबकी आँखों में नमी के साथ एक गौरव भी है, एक गर्व का एहसास भी है और इन सबके प्रती आज देश की ओर से कृतग्यता और पित कर रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज एक अफसर जब पुरा देश इन्हें सलाम कर रहा है, एक अफसर जब इन वीर बलिदानियों को पुरा देश इनके प्रती कृतग्यता महसूस कर रहा है पुरा देश इनके बलिदान को समझते हुए इनसे देश भक्ति का सबक सीख रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी संपून देश की ओर से इन्हें शद्धान्जले अर्पित की है इनके परिवारजन के प्रतिक्र तग्यता अर्पित की है क्योंकि इनका बलिदान देश के लिए गया है ये देश भक्ति का जो सबक सबको सिखा रहे हैं आज हमें उसे आत्म साथ करना चाहिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ रक्षा मंत्री राजनात सेंग तीनों सेनाओं के प्रमुख जिन्होंने देशवासियों की ओर से अपने इन शूर वीरों को शधान चली अरपित की है पालम एरपोर्ट से ये सीधे दृष्य आप देख रहे हैं शुधान चली अरपित कर प्रधान मंत्री प्रस्थान कर रहे हैं पालम एरपोर्ट से यहाँ पार्थिव शरी रखे गए हैं और इन पार्थिव शरीरों में जन्रल बिपन रावत उनकी पत्नी मध्लीका रावत का पार्थिव शरीर भी मौचूद है जनर्रल बेपनरावत जो हमारे देश के प्रथम चीफ आफ डिफेंस स्टाफ रहे जिनोंने अपना पूरा जीवन देश के लिए चिया